जब बढ़ती है मेरठ की गर्मी, तब सुकून देती है वो प्रयाग की ठंडी सी शाम, लखनऊ की वो नवाबी और गोरखपुर में विराजित गोरख धाम। इन सभी रंगों का आनंद सिर्फ हमारी उत्तर प्रदेश से पुलिस ही ले सकती है, लेकिन ये मौका आपको भी मिल सकता है। उत्तर प्रदेश से पुलिस में सिपाही बनने का सपना देख रहे युवाओं का सपना अब पूरा होने वाला है, क्योंकि उत्तर प्रदेश से पुलिस को आवश्यकता है साठ हजार से भी अधिक पुलिस कर्मियों की, जिनके सिलेक्शन की जिम्मेदारी एक बार फिर ली है आपके अपने SSC MAKER परिवार ने। उत्तर प्रदेश से पुलिस की सबसे बेहतरीन तैयारी कराने के लिए SSC MAKER लेकर आया है सिपाही बैच, जो देता है आपको उत्तर प्रदेश से पुलिस में सौ प्रतिशत सिलेक्शन की गारंटी। तो बिना देरी किए आज ही ज्वाइन करें SSC MAKER का सिपाही बैच और करें उत्तर प्रदेश पुलिस में अपने सिलेक्शन को पक्का। अधिक जानकारी के लिए आप दिए गए नंबर पर कॉल करें और SSC MAKER ऐप डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं SSC MAKER की ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। कैसे हैं आप सभी बच्चे, एक बार जल्दी से आप लोग कमेंट करके बताइए तो आप लोगों की तैयारी कैसी चल रही है, पढ़ाई कैसी चल रही है। आप सभी को good evening, good evening, good evening. जल्दी से आप सारे बच्चे जुड़ जाएं, कॉपी पेन लेके बैठेंगे और आप सभी स्टूडेंट नोट जरूर करेंगे, क्योंकि आज आप लोगों की मैथ्स की क्लास है। बहुत ही शानदार, जबरदस्त और इंपॉर्टेंट क्लास होने वाली है। आपके आगामी exam UP police constable, SSC GD और अदर एग्जाम के लिए भी काफी इंपॉर्टेंट होने वाली है। बच्चों आज की क्लास में हम बहुत ही सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आए हैं। सभी प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए आपको शॉर्ट ट्रिक भी बताएंगे ताकि मैथ्स के प्रश्नों को आप कम समय में सॉल्व कर सके। चलिए सारे बच्चे जुड़ गए हैं, आप सभी को गुड इवनिंग। तैयारी जबरदस्त तरीके से करिए, मन लगा के पढ़िए और डेली आप लोग क्लासेस को ज्वाइन करिए। कोशिश करिए ज्यादा से ज्यादा समय आप लोगों का पढ़ाई में लगे, क्योंकि पढ़ाई से ही सिलेक्शन होना है, ठीक है। चलिए सारे बच्चे जुड़ गए, अच्छी बात है। तो चलिए बच्चों आज की क्लास को हम आगे कंटिन्यू करेंगे और आप लोगों की डिमांड पे बच्चों ये प्रैक्टिस सेट चल रही है, चैप्टर वाइज क्लासेस आपकी ऐप पे चली रही है, ठीक है। यूट्यूब पे प्रैक्टिस सेट चल रहा है और ये प्रैक्टिस सेट का तीसरा पार्ट है, ठीक है। यानी दो प्रैक्टिस सेट मैथ में पहले हो चुके हैं, ठीक है। प्रैक्टिस सेट को कंटिन्यू रखिए, हर टाइप के क्वेश्चन की आप प्रैक्टिस करके जाएंगे, एग्जाम में कैसा भी क्वेश्चन आएगा तो आप बड़े आराम से सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास को आगे कंटिन्यू करेंगे। आप सभी स्टूडेंट देखेंगे पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन को एक बार ध्यान से देखिए और आंसर देने का आप सारे बच्चे प्रयास करेंगे। देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है, पहला जो क्वेश्चन है ना, ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन है किसी स्कूल में लड़कियों और लड़कों कई, देखिएगा, किसी स्कूल में लड़कियों और लड़कों की संख्या का अनुपात एट is to seven है। यदि लड़कियों और लड़कों की संख्या में प्रतिशत वृद्धि क्रमशः दस परसेंट और बीस परसेंट हो जाए तो नया अनुपात कितना होगा। देखिएगा, एक स्कूल है जिसमें गर्ल है और क्या है, बॉयज हैं, इनका रेशियो दिया हुआ है क्या, एट is to seven. कितना रेशियो है, एट is to seven. और बोल क्या रहा है बच्चों, बोल रहा है कि इसमें लड़कियों में दस परसेंट और लड़कों में बीस परसेंट वृद्धि कर, कर दिया जाए तो नया रेशियो क्या होगा, यह बोल रहा है। बताए तो इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कैसे देंगे, जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कैसे देंगे। कुछ बच्चे आंसर दे रहे हैं, वेरी गुड, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, सारे बच्चों का आंसर आना चाहिए, सारे बच्चों का। देखिए क्या करना है, देखिए लड़कियों का ये रेशियो आठ है, लड़कों का सात है। इसमें क्या बोला है बच्चों, इसमें बोला है दस परसेंट लड़कियों में और लड़कों में बोला है बीस परसेंट। आप आठ को क्या कर सकते हैं बच्चों, आठ को अस्सी लिख सकते हैं, मन करे तो आठ सौ लिख लीजिए। इसमें क्या करेंगे बच्चों, सात को सत्तर या सात सौ लिख सकते हैं, दोनों में क्या कर दीजिए, गुने सौ कर दीजिए, ठीक है। देखिए रेशियो में अगर आप किसी पर्टिकुलर नंबर से गुना करते हैं तो मान में कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। अब क्या करेंगे, अब इसमें क्या कर दीजिए, प्लस कर लीजिए। क्या करना है, कितना परसेंट बढ़ाना है बच्चों, लड़कियों में बोला है दस परसेंट तो प्लस कर लेंगे इसमें दस परसेंट, और लड़कों में क्या बोला है, प्लस कर लीजिए बीस परसेंट। दस परसेंट, आठ सौ का दस परसेंट क्या होगा, अस्सी, यानी ये टोटल कितना हो जाएगा आठ सौ अस्सी। सात सौ का बीस परसेंट, बीस परसेंट मतलब बीस सत्ते एक सौ चालीस, यानी एक सौ चालीस इसमें जुड़ जाएगा तो ये हो जाएगा आठ सौ चालीस। बस ये नया रेशियो ये हो जाएगा। बस इसको घटा लीजिए, छोटा कर लीजिए। कैसे छोटा होगा, जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, चार से घटाइएगा, चार से बाईस बार में जाएगा, ये चार दूना क्या, चार से कितना जाएगा, इक्कीस बार में जाएगा। तो जो नया रेशियो होगा वो क्या होगा, twenty two is to twenty one, बाईस अनुपात इक्कीस रेशियो होगा, जो कि ऑप्शन नंबर किसमें मौजूद है, डी में मौजूद है। तो ऑप्शन नंबर डी क्या होगा, आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर क्या होगा, डी आंसर होगा। बताइए आप लोगों का क्या आंसर आ रहा है, एक साथ कमेंट करें, सारे बच्चे कमेंट करें, आप लोगों का क्या आंसर आ रहा है बताइए। सारे बच्चों का आंसर है ऑप्शन नंबर डी। हाँ डी जितने बच्चे आंसर दे रहे हैं सभी के सभी सही है, सारे के सारे बच्चे सही है, जितने भी स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं डी। वेरी गुड। बस कुछ नहीं करना है, आप आठ और सात में भी कैलकुलेट कर सकते थे, आठ में दस परसेंट, सात में बीस परसेंट, पर पॉइंट में जाता, पॉइंट में ना जाए, इसके वजह से आप इसे का दस गुना कर लीजिए या सौ गुना कर लीजिए। इसमें क्या होता है, आठ सौ सात सौ पे परसेंटेज निकालना ना आसान होता है, इसलिए सौ से गुना कर दिए, ठीक है।
हाँ option number D, option number D, हाँ जितने बच्चे ऑप्शन नंबर डी आंसर दे रहे हैं वो एकदम सही है। समझ में यानी आप लोगों को आ गया है, समझ में आ गया है तो आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ, नहीं आया है तो दोबारा समझाएंगे। बताइए सारे बच्चे एक साथ बताएं, क्लियर है? वेरी गुड, बहुत अच्छे, एकदम सही, समझ में आ गया है। चलिए, वॉइस की प्रॉब्लम आ रही है, कौन बोल रहे हैं? वॉइस तो सही है, यस सर, यस सर। चलिए नेक्स्ट देखिएगा बच्चों, क्वेश्चन नंबर दूसरा देखेंगे। क्वेश्चन नंबर दूसरा देखिए, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर दूसरा बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखेंगे। क्वेश्चन है एक्स और वाई का औसत वजन 40 किलोग्राम है, वाई और आर का औसत वजन बासठ किलोग्राम है तथा एक्स और आर का औसत वजन छप्पन किलोग्राम है। एक्स का वजन कितना है? एक्स का वजन कितना है बताइए। यहां पे आप देख रहे हैं प्रश्न में एक्स और वाई का औसत वजन, तो अगर एक्स प्लस वाई का, अगर x plus Y का कुल वजन देखें तो क्या होगा? औसत वजन 40 है, दो लोग हैं तो कुल वजन कितना हो जाएगा? दो गुने चालीस, अस्सी किलोग्राम, ऐसे लिखना है। तो x plus Y क्या होगा देखिएगा, x plus Y बराबर दो गुने चालीस, कितने लोग हैं? एक एक दो, तो दो गुने चालीस का मतलब होगा अस्सी केजी, ठीक है। फिर उसके बाद से कहा है y और r, किसका बोला है? Y plus are, दो लोग हैं, कितना है? बासठ है, तो बासठ दुना के कितना हो जाएगा? 124, 124 केजी हो जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद से बोला है x और r का औसत वजन, x plus are, इनका औसत वजन कितना है? दो लोग हैं तो कुल वजन कितना हो जाएगा इनके, अगर वजन जोड़ दे तो क्या हो जाएगा? दो गुने कितना है? छप्पन है, तो छप्पन दुना के 112, तो ये हो जाएगा 112 केजी। तो अगर बच्चों यहां पे थोड़ा सा दिमाग लगाए तो आप एक चीज देखेंगे, क्या देखेंगे कि आप देख रहे होंगे बच्चों कि यहां पे दो वाई दिख रहा है आपको, दो आर दिख रहा है और दो एक्स दिख रहा है। तो हम बोल सकते हैं दो कॉमन ले ले तो x plus Y plus R का कुल अगर हम बात करें वजन कितना होगा केजी में, तो आप क्या करेंगे, जोड़ लेंगे। तो जोड़ेंगे तो कितना होगा ये आपका, ये देखिए जोड़ लीजिए ऐसे, एक सौ बारह और एक सौ, एक सौ चौबीस, ये दो सौ छत्तीस और दो सौ छत्तीस में क्या करेंगे, अस्सी जोड़ देंगे, ठीक है। दो सौ छत्तीस हो रहा है ना, हाँ दो सौ छत्तीस, उसके बाद से अस्सी यानी कितना हो जाएगा, तीन सौ सोलह, कितना हो जाएगा ये तीन सौ सोलह केजी हो जाएगा। कितना होगा, तीन सौ सोलह हो जा रहा है। अब देखिए यहां पे ये टू, यहां पे देखिएगा, समझने का प्रयास करिएगा, टू एक्स प्लस वाई यानी बोल सकते हैं two x plus two y plus two r, ये हो रहा है। यहां पे देखिए उसके बाद से अगर आपको सिर्फ x plus y plus z का वजन बताना हो, क्या बताना है, x plus y plus r का, जेड नहीं है आर है, अगर इसका वजन बताना हो तो तीन सौ सोलह बटा का दो, यानी कि दो एकम दो, दो पच्चे दस और दो अट्ठे सोलह, एक सौ अंठावन केजी होगा। अगर हमें बताना हो बच्चों किसका, x plus Y plus R का वजन कितना होगा, तो ये एक सौ अंठावन केजी हो रहा है। लेकिन हम लोगों से पूछा क्या है, x का वजन, तो x के वजन के लिए आप क्या करेंगे, y plus are का इसमें से माइनस करेंगे। किसका माइनस करेंगे, देखिए अगर हम इसमें से y plus are का माइनस करें, यानी कि y plus are का आप वजन देखेंगे तो कितना है, y plus are का जो वजन है 124, यानी कि इसमें से 124 केजी माइनस कर लेंगे तो आएगा किसका बच्चों, इसमें आ जाएगा x का। तो 124 माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा 4 हो जाएगा, और यहां पे 5 में से तीन जा, सॉरी 5 में से दो जा तीन, चौंतीस केजी। X का जो वजन होगा चौंतीस केजी, X का वजन होगा तो कितना होगा 34 केजी। आप लोगों का कितना आंसर आ रहा है बताएं तो, ये क्वेश्चन समझ में आया कि नहीं? चौंतीस चौंतीस चौंतीस, कुछ बच्चों का बत्तीस भी आ रहा है। देखिए बत्तीस वाले गलत हैं, चौंतीस जितने स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं वो एकदम सही है। थर्टी फोर, थर्टी फोर, चौंतीस कितने बच्चों का आंसर आ रहा है? जितने स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं थर्टी फोर, चौंतीस के जी एकदम सही है। बताइए समझ में आया कि नहीं? जल्दी से बताएं, एक बार बताएं सारे बच्चे। हाँ चौंतीस के जी, चौंतीस के जी सभी के सभी सही है, जितने स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं चौंतीस के जी, चौंतीस के जी वाले सारे सही है। बताइए क्लियर है? आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ। नहीं क्लियर है तो दोबारा समझा देंगे, कोई बात नहीं। बताइए समझ में आया कि नहीं? समझ में आ गया तो एक बार ऐसा कमेंट कर दीजिए, फिर आगे चलेंगे। समझ में आ गया है? आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ चले। समझ में आ रहा है तो यस सर कमेंट करते रहिए, और समझ में आ रहा है क्लास को लाइक भी कर दीजिए, चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन करके जुड़ जाइए, डेली क्लासेस को ज्वाइन करिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ चले, समझ में आ गया है। अच्छा तो देखिए क्वेश्चन नंबर तीसरा, क्वेश्चन नंबर तीसरा देखिए बहुत ही इजी क्वेश्चन है, अच्छे से देखेंगे और समझने का प्रयास करेंगे क्योंकि काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा गया क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर पेपर का क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन है किसी घर को बनाने के लिए 42 व्यक्तियों द्वारा 75 दिन का समय लिया जाता है, 28 व्यक्तियों द्वारा 90 दिनों में काम का कितना भाग पूरा किया जा सकेगा? बताइए 28 व्यक्तियों द्वारा 90 दिनों में काम का कितना भाग पूरा किया जा सकेगा? आप इसको फॉर्मूले से भी कर सकते हैं और डायरेक्ट भी कर सकते हैं, दोनों तरीका बताएंगे। पहले आप आंसर तो दीजिए, देखिए आप लोग क्या आंसर दे रहे हैं, सॉल्व कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे। एक बार आप लोग कोशिश करिए अपने आप से आंसर देने का, देखिए कितने बच्चे आंसर दे रहे हैं। हाँ, ऐप पे क्लास चल रही है UP Police constable के लिए, सिपाही बैच चल रहा है और उसमें क्रैश कोर्स चलाया जा रहा है, चैप्टर वाइज क्लासेस चल रही है, कम समय में बेहतर तैयारी के लिए चल रही है, ठीक है। SSC GD के लिए भी चल रही है, फौजी बैच हर एक एग्जाम के लिए चल रही है। तो ऐप को जरूर डाउनलोड करिएगा और जो भी क्लासेस आपकी यूट्यूब पे चलती है उनकी पीडीएफ भी मिलती है, ठीक है।
बहुत अच्छे आंसर दे रहे हैं कुछ ही बच्चे। देखिए कुछ नहीं करना है, आप इसको फॉर्मूले से करेंगे। देखिएगा पहले मेथड वन बता रहे हैं, ये फॉर्मूला क्या होता है, एम वन डी वन बटा डब्ल्यू वन बराबर एम टू डी टू बटा डब्ल्यू टू। ये एक फॉर्मूला होता है बेसिक सा। देखिए एम वन की जगह कितने लोग हैं, बयालीस लोग हैं। डी वन की जगह कितना दिन ले रहे हैं, पचहत्तर दिन ले रहे हैं। काम क्या कर रहे हैं, एक काम पूरा कर रहे हैं, ठीक है। दूसरे तरफ बच्चों बोल रहा है कि 28 व्यक्तियों द्वारा, एम टू की जगह 28 व्यक्तियों द्वारा कितने दिनों में, 90 दिनों में। कह रहा है काम का कितना भाग पूरा होगा, तो डब्ल्यू टू भाग पूरा होगा, ठीक है। तो डब्ल्यू टू की वैल्यू ला दीजिए। कैसे, आप इसको देखिए बच्चों, आप इसको ना क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, ऐसे किया जाता है ना, तो ऊपर ऊपर कटा भी सकते हैं, चाहे तो आप W2 इधर लाइए और ये चीज नीचे लेते जाइए तो भी आपका आंसर आएगा। देखिए W2 इधर आ जाएगा तो W2 बराबर ये एक से गुना होगा तो ये 28 गुने क्या होगा, 90 ही हो जाएगा, और ये आपका नीचे आएगा, नीचे आएगा गुने में है तो इधर आएगा तो ये 42 गुने क्या हो जाएगा, 75 हो जाएगा। बस कटा लीजिए, चाहे तो ऊपर ऊपर भी कटा सकते थे, ठीक है। चलिए तो देखिए 15 से कटाएंगे तो 15 पचे पचहत्तर और 15 छक्के नब्बे, सात से कटाएंगे तो सात चौक अट्ठाईस और सात छक्के बयालीस, ये छह से छह कट गया, इधर चार बचा इधर पांच बचा। डब्ल्यू टू बराबर क्या आया, four by five, four by five, और यही आंसर होगा। बोला है कि 28 व्यक्तियों द्वारा 90 दिनों में काम का कितना भाग पूरा होगा, चार बटा पांच, यानी पांच भाग में चार भाग पूरा होगा। तो चार बटा का पांच किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर बी में देख रहे होंगे मौजूद है। ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा आपका आंसर होगा, हाँ ये बी आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब ऑप्शन दिख भी रहा होगा, सी और डी भी आप शायद ना दिख रहा हो, अब दिख रहा होगा। बताइए क्लियर है, समझ में आ गया है तो एक बार यस सर कमेंट कर दीजिए, फिर आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ। बताइए दूसरा तरीका बता दे, मेथड टू भी बता देंगे, अभी देख लीजिए कैसे करना है। ये तो फॉर्मूला है, बिना फॉर्मूले के भी आप कर सकते हैं, सिर्फ इतना ही लिख के। इतना कैसे लिखेंगे, जब यहां पे अगर समझ में आएगा तब, तो अभी समझा रहे हैं कैसे लिखेंगे। हाँ four by five, four by five, option number B, option number B, very good. बहुत अक्सर जितने बच्चे आंसर दे रहे हैं ऑप्शन नंबर बी एकदम सही है। चलिए मेथड टू, दूसरा मेथड बता दे, दूसरा मेथड बता दे, आगे चले, बताए दूसरा मेथड बता दे, नेक्स्ट दूसरा। अच्छा देखिए दूसरा में क्या है ना, कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, बिना कॉन्सेप्ट के आप सॉल्व नहीं करेंगे। देखिए मेथड टू बता रहे हैं कैसे होगा।
पहले तो इस प्रश्न को देखिए, कह रहा है किसी घर को बनाने के लिए 42 व्यक्तियों द्वारा 75 दिन का समय लिया जाता है, यानी 42 व्यक्ति 75 दिन काम कर रहे हैं तो घर क्या हो जा रहा है, बन जा रहा है, ठीक है। उसके बाद से कह रहे हैं 28 व्यक्तियों द्वारा 90 दिनों में काम का कितना भाग पूरा किया जा सकेगा। तो आप देख रहे हैं अगर 28 गुने 90 करेंगे तो ये कम आएगा और ये जो है ज्यादा आ रहा है। तो आप क्या करेंगे, टोटल जो काम है ना, पूर्ण जो काम है ना, वो 75 और 42 वाला है, यानी कि टोटल जो काम है उसको नीचे रखेंगे। क्या है ये है आपका कितना बच्चों देखिएगा समझिएगा, 42 लोगों द्वारा कितने दिन में किया जा रहा है, 75 दिन में। अब ये ऊपर जो काम है ना, जो काम हो रहा है 28 व्यक्तियों द्वारा कितने दिनों में, 90 दिनों में ये काम हुआ। तो ये क्या काम आ जाएगा, जो काम हुआ है और संपूर्ण में ये किया हुआ काम आ जाएगा। अगर पूरा देखा जाए तो 42 गुने 75 और देखा जाए जो काम हुआ है तो, तो वो होगा 28 गुने 90। बस इसी को सॉल्व करेंगे, आंसर आ जाएगा, ठीक है। क्योंकि बोल रहा है 28 व्यक्तियों द्वारा 90 दिनों में कितना भाग पूरा किया जा सकेगा, पूरा भाग ये और ये पूरा ये काम हो रहा है, ठीक है। तो ये अधूरा काम जो रहता है उसको ऊपर रखेंगे। कहने का मतलब है जब इसे कटाएंगे तो पंद्रह पचे पचहत्तर और पंद्रह छक्के नब्बे, फिर उसके बाद से कटाइए सात चौक अट्ठाईस और सात छक्के बयालीस, छह से छह गया, आंसर आ जाएगा फोर बाई फाइव, यानी पांच भाग में चार भाग काम हुआ, तो फोर बाई फाइव आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। बस ऑप्शन मेथड टू से बस इतना ही करेंगे, इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा, ठीक है। बताइए क्लियर है, समझ में आ गया है तो आगे चलेंगे, नहीं आया है तो दोबारा समझाएंगे। बताइए एक बार और बताइए क्वेश्चन नंबर दो एक बार और सर। अच्छा पहला मेथड तो ये बता दिए, फॉर्मूला है, दूसरा ये बता दिए, बताइए समझ में आया कि नहीं? सर आपकी कोचिंग कहाँ है? <laughs> कोचिंग हम लोगों की आपके मोबाइल में ही है, ठीक है। हाँ कोचिंग अभी ऑफलाइन हम लोग नहीं पढ़ा रहे हैं, ठीक है। ऑफलाइन आप लोगों की क्लासेस चलेंगी प्रयागराज में बहुत जल्द, ठीक है, उस पर काम चल रहा है। लेकिन अभी जो है ना ऑनलाइन से फुर्सत नहीं है, ऑनलाइन में इतना मेहनत करना पड़ रहा है, समय ही नहीं मिल रहा है आप लोगों के एग्जाम के लिए, ठीक है। तो क्लासेस कोचिंग ऑफलाइन भी आप लोगों के लिए दी जाएंगी, उसके लिए परेशान नहीं होना है। रीजनिंग में मिनी मॉक टेस्ट नहीं मिल रहा है सर, जैकेट हमें दे दो। अच्छा ले लो जैकेट, ये ये तो तीन साल पुराना है, नया नहीं है, ठीक है। <laughs> नया जैकेट नहीं है, पुराना ही है, लेकिन ठंड इतनी बढ़ गई है, सारा कपड़ा कल का पुराना निकाल दिए हैं। एक मोटरी बांध के रखे थे, मोटरी समझ रहे हैं ना, कपड़े से ऐसे ही सारा उसको खोले हैं, उसमें से बहुत सारे जो भी है मेरे पिछले कई सालों से, अभी तो पिछले साल कम ठंडी पड़ी तो उसमें कम निकाले थे, उसके पिछले साल वाली वो भी निकाल दिए हैं। तो चाहिए तो दो तीन जैकेट निकली है, ले लीजिए आप लोग। <laughs> समझ में आ गया? आगे चले, आगे चले।
हाँ, ठंडी के दिन में क्या होती है, जो भी मोटरी बांधा रहता है उसको खोला जाता है, उसमें से क्या निकलता है, जो भी कपड़े हैं पिछले साल के सारे निकल रहे हैं। आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, ये चीज क्लियर है। अच्छा तो चलिए दूसरा, ये क्वेश्चन तीसरा हो गया। अब क्वेश्चन नंबर चौथा देखिए। क्वेश्चन नंबर चौथा देखेंगे क्या बोल रहे हैं, इसे आप लोग सॉल्व करेंगे। चौथा क्या है, काफी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन है आठ सौ रुपए को दस परसेंट वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज दर पर निवेश किया जाता है, तो दो वर्ष, दो वर्ष में अर्जित ब्याज, ब्याज की राशि कितनी होगी, ये बोल रहा है। सिंपल क्वेश्चन है, इसका आंसर दीजिए, बताइए जल्दी से। हाँ पार्सल कर दो, पार्सल कहाँ से कर दे, एड्रेस आप लोग दीजिए, फिर आप लोगों को भी पता चलेगा, गांव में हल्ला मच जाएगा पुराना कपड़ा आया है कहीं से। <laughs> ठीक है। हाँ, अभी इस बार ठंडी में कोई कपड़ा नया नहीं लिए हैं, सब पिछले साल वाला ही चल रहा है। हम लोगों को पता है एक एक कपड़े कई कई साल चलते हैं, और मुझे उतना शौक नहीं है कपड़ा खरीदना। जो भी मेरे पास मैक्सिमम जो कपड़े हैं वो मेरे छोटे भाई की है, उसे शौक है नया नया पहनने का, तो जाते हैं घर पे तो दो चार ले लेते हैं, दे दो भाई। <laughs> चलिए बताइए, आंसर दीजिए। आंसर आ रहे हैं सारे बच्चे, आंसर दे, एक साथ दे, सही आंसर दे। प्रयागराज में कहाँ पे? प्रयागराज में आ, कटरा या सिविल लाइंस के आसपास ही कोचिंग आपके लिए खुलेगी, तभी उसमें थोड़ा सा समय लगेगा, ठीक है। अभी नहीं, अभी ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं, आपकी ऐप पे क्लासेस चल रही हैं। एक सौ साठ, एक सौ अड़सठ, क्या आंसर दे रहे हैं आप लोग? देखिए ये सिंपल क्वेश्चन है, और ये क्वेश्चन अब आपको बता दे बच्चों, UP Police constable का पूछा गया है, दो हज़ार अठारह का ये पूछा गया क्वेश्चन है। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, इसमें क्या ही करना है। आठ सौ रुपए है, दस परसेंट वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज ब्याज दर पर निवेश किया जाता है, दो वर्ष बाद अर्जित ब्याज कितना होगा, अमाउंट ही निकाल लीजिए, राशि कितनी होगी। आठ सौ रुपए है, दस परसेंट वार्षिक हो रहा है, तो पहला वर्ष क्या होगा एक सौ दस परसेंट, फिर दूसरा वर्ष इसका एक सौ दस परसेंट। देखिए, और इसमें से आठ सौ माइनस कर लीजिएगा। देखिए कुछ नहीं करना है, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, ये वाला दो जीरो से ये वाला दो जीरो कैंसिल, तो अमाउंट जो होगा मिश्र धन होगा वो क्या होगा, आठ गुने आठ गुने ग्यारह गुने ग्यारह, ठीक है, ग्यारह ग्यारह क्या हो जाएगा, आप अट्ठासी करिए ऐसे कर लीजिए, ग्यारह ग्यारह में एक सौ इक्कीस, ये हो जाएगा ए बराबर आठ गुने one twenty one, one twenty one, तो ये हो जाएगा ए बराबर, ए बराबर आठ एकम आठ, आठ दूना के सोलह और आठ एकम आठ एक देखिए सोलह के छः, आठ एक आठ एक नौ, क्या हो जाएगा? नौ सौ अड़सठ। अब इसमें से हम लोगों से पूछ रहा है ब्याज, क्या बोल रहा है? अर्जित ब्याज। तो हम लोगों को ब्याज बताना है, यानी कंपाउंड इंटरेस्ट सीआई ब्याज लिख दीजिए। ब्याज क्या होगा? ब्याज होगा नौ सौ अड़सठ माइनस आठ सौ, यानी कि वन सिक्सटी एट रुपीज। यही आंसर होगा। क्या होगा? One sixty eight, option number D. बस कुछ नहीं, आप इसको 10 से 11 कर लीजिए, 10 से 11 करिए, 100 121 हो गया, ठीक है, ऐसे भी कर सकते हैं, ठीक है। अगर 100 बराबर इतना है तो 121 बराबर कितना होगा, ठीक है, तो 121 गुने 8 करेंगे तो वही हो जाएगा नौ सौ अड़सठ, ठीक है। तो नौ सौ अड़सठ हो रहा है तो 800 से कितना ज्यादा है, 800 माइनस कर लीजिए तो देखेंगे एक सौ अड़सठ रुपया ज्यादा है आंसर। ये तो सिंपल क्वेश्चन है, इसमें क्या ही रखा है, कुछ भी नहीं है। चले नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चले। आंसर आ गया है, सारे बच्चों का सही आंसर है, वेरी गुड, सभी बच्चे आंसर दे रहे हैं। ये पूछा गया क्वेश्चन है, UP Police में हम देखे हैं, बहुत ही आसान क्वेश्चन में आता है, ठीक है। चलिए आप लोगों को हर टाइप के क्वेश्चन कराएंगे। आगे चले, नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ चले। चले अगला क्वेश्चन देखेंगे, question number five. Question number five देखिएगा, क्वेश्चन नंबर फाइव ज्यादा छोटा तो नहीं लग रहा है, ये थ्री बाई फोर लिखा हुआ है, देखिएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव इंपॉर्टेंट है, पूछा गया क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन जो यहाँ पे जो लिखा हुआ है ना, ये थ्री बाई फोर लिखा हुआ है, अगर बच्चों स्पष्ट ना दिख रहा हो तो बताते हैं। देखिए क्वेश्चन है, एक दुकानदार एक वस्तु पर आ, एक एक वस्तु पर उसके क्रय मूल्य का तीन बटा चार भाग अंकित करता है। यदि वह अंकित मूल्य पर 40% लाभ लेकर वस्तु को बेचे तो उसे कितने प्रतिशत का लाभ या हानि होगी? प्रीवियस ईयर पेपर का क्वेश्चन है, बहुत ही आसान है, बताइए। सर आपका शादी हुआ है, अब ये सब कौन सा क्वेश्चन पूछने लगे, इधर मैथ पढ़ा रहे हैं आपसे, आप पूछ रहे हैं शादी हुआ है। क्वेश्चन हम ये बोल रहे हैं ना आपसे, <laughs> ये क्वेश्चन आंसर मैथ्स के बात हो रही है अभी, अभी उधर मत जाइए, इधर बताइए। प्रॉफिट या लॉस, फाइव परसेंट सिक्स परसेंट, क्या प्रॉफिट या लॉस? यहाँ पे दोनों दिया हुआ है, दो में एक छह परसेंट हानि, छह परसेंट लाभ, पांच परसेंट लाभ, पांच परसेंट हानि, ऐसे दे रहा है ना।
बताए, समझा दे। देखिए कुछ नहीं, बहुत आसान है। कह रहे हैं एक दुकानदार एक वस्तु को उसके क्रय मूल्य का, तो माना क्रय मूल्य लिखिएगा, माना क्रय मूल्य। क्रय मूल्य मतलब क्या होता है? सीपी, कॉस्ट प्राइस, ठीक है। माना लिख दीजिएगा क्रय मूल्य। क्रय मूल्य मान रहे हैं कितना? सौ रुपए। कह रहे हैं एक दुकानदार एक वस्तु पर उसके क्रय मूल्य का तीन बटा चार भाग अंकित करता है। क्या करता है? तीन बटा चार अंकित करता है। तो अंकित मूल्य क्या होगा बच्चों? अंकित मूल्य क्रय मूल्य का तीन बटा चार, चार से कटेगा पच्चीस सौ को सौ और ये पच्चीस या पचहत्तर, यानी पचहत्तर रुपए अंकित कर रहा है। फिर कह रहे हैं यदि वह अंकित मूल्य पर 40 परसेंट लाभ लेकर वस्तु को बेचे तो उसे कितने प्रतिशत का लाभ या हानि होगी। अब देखिए बेच कितने में रहा है, यानी कि विक्रय मूल्य, ध्यान दीजिएगा, ये लिखिएगा विक्रय मूल्य। विक्रय मूल्य क्या है? ये पचहत्तर रुपए है, इस पर चालीस परसेंट लाभ ले रहे हैं, मतलब इसका एक सौ चालीस परसेंट निकाल लीजिए। पच्चीस या पचहत्तर, पच्चीस चौको सौ, फिर उसके बाद से आप इसे क्या करेंगे, कटा लीजिए, ये चार से कटा लीजिए। देखिए बच्चों, चार तिहाई बारह और चार पच्चे बीस और पैंतीस तिहाई क्या हो जाएगा, एक सौ पांच, यानी कि एक सौ पांच रुपए इसका विक्रय मूल्य हो जा रहा है। अब देखिए प्रश्न में हम लोगों से पूछा क्या है, उसका लाभ या हानि। खरीदा कितने में है, क्रय मूल्य उसका कितना है सौ, बेच कितने में रहा है एक सौ पांच। अब ये मत सोचिएगा सौ का था पचहत्तर कम अंकित कर दिया, कम अंकित किया लेकिन प्रॉफिट लिया, चालीस परसेंट लाभ लिया, तो लेकिन इसे चालीस परसेंट लाभ नहीं हुआ, लाभ हुआ कितना, सौ की है एक सौ पांच में बेचा, तो जो प्रॉफिट परसेंट होगा वो क्या होगा, अगर प्रॉफिट सिर्फ देखें तो पांच का हो रहा है, किस पे हो रहा है सौ पे, तो प्रॉफिट परसेंट बोलेंगे पांच परसेंट, बस पांच परसेंट का लाभ बोलेंगे। क्या बोलेंगे, लाभ। ये प्रॉफिट परसेंट कितना है, पांच परसेंट का लाभ। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी प्रॉफिट होगा पांच परसेंट का, ठीक है। हाँ, भले ही अंकित मूल्य कम कर दिया हो क्रय मूल्य से, लेकिन 40 परसेंट का जब प्रॉफिट जनरेट कर रहा है इस पे, तो इसे 5 परसेंट का प्रॉफिट होगा, क्योंकि 100 में खरीदा है, अब बेच कितने में रहा है फाइनली 105 में, तो 5 परसेंट का प्रॉफिट हुआ। पांच रुपए का प्रॉफिट हो रहा है, 100 रुपए अगर मान रहे तो 100 पे हो रहा है तो डायरेक्ट बोलेंगे 5 परसेंट, ठीक है। बहुत अक्सर जितने बच्चे आंसर दे रहे हैं ऑप्शन नंबर सी वो एकदम सही है। बताए समझ में आया कि नहीं, एक बार जल्दी से कमेंट करके बताइए। समझ में आ गया है तो बच्चों आगे चलेंगे, नहीं समझ में आया तो दोबारा समझाएंगे, ठीक है। जल्दी से बताए।
बताइए समझ में आ गया, क्लियर है? ओके ओके सर, समझ में आ गया है, समझ में आ गया है, सारे बच्चों को समझ में आ गया है, समझ में आ गया है। तो आज की क्लास को लाइक जरूर करिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन करके जुड़ जाइए। डेली क्लास आप लोगों के लिए आठ बजे चल रही है, आठ बजे कॉपी पेन लेके ही बैठा करिए, ठीक है। आगे चले और आप लोगों को बता दें, आप लोगों के लिए बच्चों SSC MAKER ऐप पे भी क्लासेस चलाई जा रही है। जैसे यूट्यूब पे आप लोगों के लिए प्रैक्टिस सेट चल रहा है, वैसे ही आप लोगों के लिए ऐप पे चैप्टर वाइज क्लासेस चलाई जा रही है, ठीक है। हर एक एग्जाम के लिए चल रही है, तो आप लोगों को थोड़ी सी जानकारी देंगे। जो बच्चे SSC GD एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो SSC GD एग्जाम के लिए SSC MAKER ऐप पे फौजी बैच चलाया जा रहा है हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन के लिए। चैप्टर वाइज क्लासेस है, एकदम बेसिक से है, जीरो लेवल से है और हर टाइप के क्वेश्चन कराए जा रहे हैं, ठीक है। बहुत ही बेहतरीन तरीके से इसमें पढ़ाया गया है। तो SSC GD एग्जाम के लिए फौजी बैच से जुड़ के पढ़िए। बैच की फी बहुत ही कम है, मात्र थ्री डबल नाइन। साथ ही बता दें UP Police constable एग्जाम के लिए सिपाही बैच चलाया गया है। अभी बच्चों आप लोगों के लिए सिपाही बैच के साथ साथ क्रैश कोर्स भी कराया जा रहा है। लाइव क्रैश कोर्स है, इसमें आपकी मैथ्स की, रीजनिंग की, जीएस की, ठीक है, और हिंदी की सभी की सभी जो क्लासेस है ना, वो बहुत ही बेहतरीन तरीके से चैप्टर वाइज चल रही है, ठीक है। तो क्रैश कोर्स आपके कम समय में बेहतर तैयारी के लिए, देखा जाए तो नेक्स्ट मंथ एग्जाम है, समय बहुत ही कम है, तो उसके लिए क्रैश कोर्स चलाया गया है ताकि कम समय में आप लोगों की बेहतर तैयारी हो सके और आपका सिलेक्शन हो सके हंड्रेड परसेंट सुनिश्चित। उसके लिए क्रैश कोर्स चलाया जा रहा है। क्रैश कोर्स की फी मात्र दो सौ पचास रुपए, ऑफर दस जनवरी तक, ठीक है। तो सारे बच्चे जरूर जुड़े UP Police constable के लिए सिपाही बैच से, और इसमें ज्वाइन करें आप लोग क्रैश कोर्स कंटिन्यू करिए। बैच की से रिलेटेड जानकारी चाहिए seven zero eight zero one zero seven zero eight zero one zero eight triple five, ये SSC MAKER कस्टमर केयर का नंबर, इस पे आप कॉल करके बात कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग देंगे, बताएं इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या बोल रहा है देखिए, क्वेश्चन है एक सुबह वैदेही अपने घर से कार्यालय साइकिल पर 15 किलोमीटर प्रति घंटा गति से गई, लेकिन बहुत अधिक यातायात के कारण वापसी में उसकी गति 10 किलोमीटर प्रति घंटा रही। दो तरफा यात्रा के लिए औसत गति कितनी थी यह बताना है। बताइए, औसत गति बोल रहा है, औसत गति देखिए बहुत आसान है, औसत गति, औसत चाल बताया है ना, औसत चाल कैसे निकालेंगे। जाने का उसका स्पीड क्या है 15 किलोमीटर प्रति घंटा, यातायात के कारण स्पीड कम हो गई 10 किलोमीटर प्रति घंटा, दो तरफा यात्रा के लिए उसकी औसत गति। आसान है, आराम से सॉल्व कर सकते हैं। देखिए आंसर आ रहा है कि नहीं आप लोगों का, एक साथ आंसर दीजिए सारे बच्चे, क्या आंसर आ रहा है बताइए हम देखिए। बारह आंसर आ रहा है, अच्छा 12.5, अच्छा बारह दशमलव पाँच, बारह दशमलव चार सब है इसमें, ऑप्शन में तो सब है। अब अब आप बताओ क्या होगा आंसर। ए बी सी डी सारे आंसर। अच्छा सर मैथ्स में थर्टी सेवन क्वेश्चन आता है। अच्छा देखिए मैथ्स में क्या होता है, रीजनिंग भी होता है इंक्लूड, ठीक है। रीजनिंग में अगर ओवरऑल बात करें तो पचपन क्वेश्चन आ रहा है, ठीक है। हाँ, और बच्चों की डिमांड है कि क्वेश्चन की संख्या कम करा रहे हैं। देखिए ज़्यादा क्वेश्चन ही करा दे और समझ में ना आए तो अच्छी बात है। क्वेश्चन की संख्या बढ़ा देंगे आप लोगों के लिए, ठीक है। थोड़ी सी स्पीड बढ़ाएंगे, कुछ दिनों तक क्लास ले लीजिए उसके बाद से, ठीक है। देखिए हाँ ये देखिए कुछ नहीं करना है। देखिए कभी भी दूरी निश्चित हो, दूरी क्या है, निश्चित है, कहां गई है वैदेही, कार्यालय, कार्यालय मतलब ऑफिस गई है, ऑफिस से आई है। जाने का स्पीड 15 किलोमीटर प्रति घंटा, आने का स्पीड 10 किलोमीटर प्रति घंटा। तो जब दूरी निश्चित हो तो औसत चाल क्या होता है, यही बोल रहे हैं ना, औसत गति। तो लिखिएगा औसत गति या औसत चाल, ठीक है। औसत गति क्या होता है, फॉर्मूला टू एक्स वाई बटा का एक्स प्लस वाई, ये होता है क्या, फॉर्मूला होता है, ठीक है। अब देखिए x बराबर क्या है 15 और y बराबर क्या है बच्चों, y बराबर है 10। तो कुछ नहीं करना है, दो गुने दो गुने पंद्रह गुने दस बटा का पंद्रह प्लस दस, पंद्रह प्लस दस क्या होगा बताइए, पंद्रह प्लस दस क्या होगा, पंद्रह दस पच्चीस, तो पांच पच्चे पच्चीस, पांच तिहाई पंद्रह और पांच दुना के दस, दो दुना के चार तिहाई बारह या दो तिहाई छह दुना के बारह। तो औसत जो गति होगी वो 12 किलोमीटर पर आवर होगी। क्या होगी, 12 किलोमीटर पर आवर। और यही क्या होगा, आंसर होगा। और ऑप्शन नंबर क्या होगा, डी सही होगा, ऑप्शन नंबर डी। 12.5 कैसे आ रहा है बताएं, 25 का आधा कर दिए इसलिए ऐसा नहीं होता है, ठीक है। हाँ ऐसा नहीं होता है, ठीक है। बताइए समझ में आया, समझ में आया कि नहीं, समझ में आया? या आप इस प्रश्न को फॉर्मूले से नहीं देखेंगे तो 15 किलोमीटर प्रति घंटा 10 किलोमीटर, तो 15 10 का एलसीएम ले लेंगे तो कितना होगा 30। अगर 30 किलोमीटर है, यहां पे समझा देते हैं। देखिए मान लेते हैं दूरी ऑफिस तक क्या है, 30 किलोमीटर, ठीक है, यहाँ घर से ऑफिस यहाँ पे 30 किलोमीटर है, 15 किलोमीटर प्रति घंटा जा रहे हैं तो समय कितना लगेगा, 15 से भाग करेंगे, जाने में 2 घंटा, और 30 किलोमीटर आने में कितना लगेगा, 10 किलोमीटर प्रति घंटा आ रही है तो 3 घंटा। तो देखा जाए तो कुल समय कितना लगा बच्चों, 5 घंटा लगा। कुल दूरी कितना तय की, 30 गई है और क्या है, 30 आई है, यानी 60 किलोमीटर दूरी तय की है। कितना, 60 किलोमीटर। देखिएगा यहां पे आप लोग समझने का प्रयास करेंगे तो 60 किलो, तो समय यहां पे आप लोगों ने देखा 2 प्लस 3 5, तो चाल बराबर दूरी बटा समय, तो क्या हो जाएगा यहां पे, चाल औसत जो गति होगी वो क्या हो जाएगी, 12 किलोमीटर पर आवर। ऐसे भी आप कर लेंगे, ठीक है। सर 5 कहां से आया, कहां पे 5 तो हम कहीं नहीं लिखे हैं इसमें, ये पांच पचे पच्चीस और पांच तीन पंद्रह कटा होगा तो समझ में आएगा, ठीक है। तो आप इस प्रश्न को ऐसे भी देख सकते हैं, कुल चली गई दूरी बटा कुल लिया गया समय, ऐसे भी इस प्रश्न को आंसर दे सकते हैं। ये तो फॉर्मूला है, फॉर्मूला इसलिए बता रहे हैं ना, इसके लिए इतना सोचना नहीं है, डायरेक्ट टू एक्स वाई बटा एक्स प्लस वाई कर दे, आंसर आ जाएगा बस, और कुछ नहीं है। कुल दूरी क्या हो जाएगा, अगर 30 किलोमीटर है तो 60 किलोमीटर होगा। कुल समय कितना लगा, 5, तो 5 से भाग करिए 60 को, 12 किलोमीटर पर आवर निकल गई औसत चाल। हाँ क्लियर है, आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 7। समझ में आ रहा है सारे बच्चों को? देखिए मन लगा के पढ़िए, अच्छे से पढ़िए, चीजों को समझते हुए चलिए, और कोशिश करिए ना कि आपका ज्यादा से ज्यादा समय पढ़ाई में लगे, पढ़ाई से ही सिलेक्शन होना है, मन लगा के पढ़ते रहिए। चलिए क्वेश्चन नंबर 7 देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 7 को अच्छे से देखेंगे और समझने का प्रयास करेंगे। ये देखिए क्वेश्चन नंबर 7 यहां पे आपके सामने है। क्या बोल रहे हैं क्वेश्चन, देखिए पढ़िएगा। क्वेश्चन नंबर 7 काफी इंपॉर्टेंट है, बिना एक्स माने कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए क्वेश्चन बोल रहा है राजेश 5 मीटर प्रति सेकंड गति से पैदल चल सकता है या 20 मीटर प्रति सेकंड की गति से साइकिल चला सकता है। वह परिवहन के दोनों तरीकों का संयोजन से, मतलब कुछ साइकिल से चला कुछ पैदल चला, बोल रहा है कुछ दूर पैदल कुछ दूर साइकिल, ठीक है, ऐसे बोल रहा है। परिवहन के, देखिएगा बोल रहा है वह परिवहन के दोनों तरीकों के संयोजन से 600 मीटर दूरी को तय करने के लिए 45 सेकंड समय लेता है। राजेश ने साइकिल आ, साइकिल कितनी देर तक चलाई, राजेश ने साइकिल कितने समय तक चलाया है, यह पूछ रहा है। तो ऐसे प्रश्न को सॉल्व करने के लिए आपको एक्स मानने की जरूरत नहीं है, फॉर्मूले लगाने की जरूरत नहीं है, बेसिक मेथड नहीं लगाने की जरूरत है, डायरेक्ट आंसर दे सकते हैं। बस आप बताइए कैसे इसे सॉल्व करेंगे और आप लोगों का आंसर क्या आ रहा है, बताएं तो आंसर दीजिए, एक साथ आंसर सारे बच्चे दीजिए, 15 सेकंड 20 सेकंड 25 30 सब आंसर आ रहा है।
अच्छा देखिए SSC GD में मॉक टेस्ट में जिन बच्चों के नंबर कम आ रहे थे, परेशान ना हो, क्योंकि मॉक टेस्ट की थोड़ी लेवल जो है ना, थोड़ी क्या बोले बहुत हाई हो गई थी, ठीक है। तो मॉक टेस्ट टीम वाले जो है ना, अब उन लोगों को समझा चुके हैं, एक एक पॉइंट बता चुके हैं कि कैसे क्वेश्चन को अरेंज करना है, क्योंकि मॉक टेस्ट हम देखें, अब जो मॉक टेस्ट आपको आगे से मिलेगा ना, एकदम एग्जाम के लेवल का होगा। हम उन लोगों को थोड़ा सा कठिन बोले थे करने के लिए कि नॉर्मल एग्जाम के अकॉर्डिंग थोड़ा सा कठिन हो, तो वो पूरा ही कठिन बना दिए थे। SSC GD में 20 क्वेश्चन में हम देख रहे थे 12 क्वेश्चन या 10-12 क्वेश्चन बहुत ही कठिन दे दिए थे, जिनमें हम बोले थे उनसे 2 से 3 क्वेश्चन कठिन होने चाहिए, ठीक है। तो अब लेवल अब आपसे आ, आगे से जो आप लोगों को मॉक टेस्ट देंगे उसमें आप लोगों को लेवल जो है ना वो अच्छा मिलेगा, एकदम एग्जाम के लेवल का मिलेगा। थोड़ा सा उन्नीस नहीं बोलेंगे, बीस ही बोलेंगे, पेपर के अकॉर्डिंग थोड़ा सा ज़्यादा ही रहेगा पर अच्छा रहेगा, ठीक है। बताए, समझा दे। हाँ, आप ये पूछा गया क्वेश्चन है प्रीवियस ईयर पेपर का। देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं, देखिए ऐसे प्रश्न कभी भी आपके एग्जाम में आए, go through option, go through option, ऐसे प्रश्नों को आप ऑप्शन से सॉल्व करेंगे। देखिए कैसे ऑप्शन से सॉल्व होता है हम आप लोगों को समझा रहे हैं, एक बार आप सारे बच्चे क्या करेंगे, समझने का प्रयास करेंगे। देखिए यहां पे गो थ्रू ऑप्शन कहने का मतलब है, देखिए टोटल दूरी कितना है, 600 मीटर है कह रहे हैं, और समय कितना ले रहा है, 45 सेकेंड। राजेश ने साइकिल से कितनी चलाई, देखिए एक तो चला वो साइकिल से, किससे, साइकिल से, और एक चला है किससे, पैदल चला है, ध्यान दीजिएगा पैदल। साइकिल से उसकी चाल क्या है, 20 मीटर पर सेकंड। देखिएगा साइकिल से उसकी चाल है 20 मीटर पर सेकंड, पैदल जो उसकी चाल है वो 5 मीटर पर सेकंड है, यही तो है। अब देखिए यहां पे अब आपको थोड़ा सा समझने की जरूरत है। बोला है राजेश ने साइकिल से कितनी देर चलाई, ठीक है। देखिएगा अगर साइकिल से मान ले 15 सेकंड चला, साइकिल से अगर बच्चों ये 15 सेकंड चला तो पैदल कितना चला होगा, टोटल जो सेकंड है 45 है, अगर ये 15 चला है तो 15 प्लस क्या होगा, 15 प्लस 30 बराबर होगा ना 45। ऐसे देखिएगा तो 30 क्या चला होगा, पैदल चला होगा, तो गुने करिए 30, तो ये अगर देखा जाए तो 15 दूना के 30, ये 300 मीटर, और यहां पे देखें तो 30 पच्चे 150, 150, तो ये जोड़ने पे क्या हो रहा है, 450 हो रहा है, आना चाहिए क्या 600 मीटर। इसलिए पहला ऑप्शन क्या होगा, गलत होगा, समझना है, पहला ऑप्शन गलत हो जाएगा। देखिए ये तो रहने देते हैं, समझेंगे। अगर 20 सेकंड साइकिल से चला तो 15 सेकंड पैदल चला होगा, तो अगर इधर देखा जाए तो गुने 20 और इधर क्या करेंगे 15, ठीक है। तो अब देखिए 20 बीस 400 मीटर चला, 15 पचे 75, 475 हो रहा है ना कि 600, क्योंकि 600 होना चाहिए। तो ये भी क्या होगा, ऑप्शन नंबर ऑप्शन नंबर ये भी गलत हो जाएगा बी। अगर सी देखे, अगर 25 सेकंड साइकिल से चला तो पैदल कितना चला होगा, क्योंकि यही पूछ रहा है राजेश ने साइकिल कितनी देर चलाई, तो 20 सेकंड, तभी तो 45 सेकंड होगा, 45 सेकंड टोटल होना चाहिए। अब देखिए अगर इधर कर दे गुने क्या 25, तो इधर क्या करेंगे गुने 20, 25 दूना के 50, 500 मीटर। इधर बच्चों देखे तो 20 25 100, तो अगर इन दोनों को जोड़े तो क्या आ रहा है 600 आ रहा है कि नहीं, 500 प्लस 100 600 मीटर। दूरी कितना तय किया 45 सेकंड में 600, तो वही बोल रहा है कि 45 सेकंड लेता है और 600 मीटर की दूरी तय करता है, तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। यानी बोले तो क्या बोले, साइकिल से कितना चला 25 सेकंड चला, बस। गो थ्रू ऑप्शन आप ऐसे कर लेंगे, आंसर आ जाएगा, ठीक है। दूरी बराबर चाल गुणे समय, चाल बराबर दूरी बटा समय, तो यही चीज है। ये क्या है, साइकिल से 20 मीटर पर सेकेंड, 20 मीटर पर सेकेंड, और ये है 5 मीटर पर सेकेंड, और ये हम समय लिख रहे हैं नीचे। ऐसे गो थ्रू ऑप्शन करेंगे तो आपको पेन उठाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, आप ऐसे ओवरऑल कर लेंगे। समझाने के लिए यहां लिखें ताकि आप अच्छे से समझ सके। ये 20 प्लस 15 नहीं, सॉरी, ये 20 प्लस 25 होगा बच्चों, ये गलत हो गया था इसमें, तो 20 प्लस 25 भी करेंगे तो 25 25 125 और 20 और 20 20 हम 400, ये 525 होता अगर इसको लेते तो इससे भी नहीं होगा, ठीक है। हाँ 45, ये इससे भी ऑप्शन नंबर 20 से नहीं होता अगर ये ऐसा हो तो, ठीक है। बस यही चीजें करना है और कुछ नहीं। दूरी बराबर चाल गुणे समय, ये चाल है और ये समय है। यहां पे देखिएगा, यहां पे देखिए, ये आपका क्या है, ये आपका स्पीड है, ये स्पीड है, ये बच्चों टाइम है, और ये क्या है, डिस्टेंस है। यही तो लिखे हैं यहां पे, और तो कुछ नहीं इसमें। क्लियर है, समझ में आ गया सारे बच्चों को? वेरी गुड, बहुत अच्छे, एकदम सही। हाँ समझते हुए चलिए, ये सब क्वेश्चन जो है ना पूछा गया क्वेश्चन है, एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, सीखना है। आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए, question number eight. Question number eight देखेंगे, काफी इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन नंबर 8, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग देंगे। क्वेश्चन है, जब विक्रय मूल्य में 132.6 रुपए की वृद्धि होती है तो 10.5% की हानि 11 से तीन बटा पांच परसेंट के लाभ में परिवर्तित हो जाती है। वस्तु का क्रय मूल्य रुपए में ज्ञात करें। वस्तु का सीपी बताना है, क्रय मूल्य बताना है। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। एक साथ आप लोग कमेंट करके बताए तो क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर। देखिए आप लोगों को बताया ना, 10% का लॉस, 20% का प्रॉफिट और बीच का डिफरेंस आ गया इतना। वही क्वेश्चन है, इधर लॉस है, ये हानि है, ये प्रॉफिट है, तो ये दोनों को परसेंटेज अगर जोड़ दे, दोनों परसेंटेज जोड़ दे तो बराबर होगा इसके, आप 100% यानी सीपी की वैल्यू ला देंगे। ठीक है, बताइए पच्चीस कहां से आया? पीछे वाले क्वेश्चन में पच्चीस, कौन सा पच्चीस कहां से आया? ऑप्शन से लिए हैं पच्चीस सेकंड यहां पे। तो अगर 25 सेकंड साइकिल से चला तो 20 सेकंड क्या चला होगा? पैदल, तभी तो टोटल 45 सेकंड चला है। ये गो थ्रू ऑप्शन, ऑप्शन से ही बच्चों सॉल्व किए इस प्रश्न को। चलिए क्वेश्चन नंबर एट देखिए, क्वेश्चन नंबर एट बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। एक साथ कमेंट करें आप सारे स्टूडेंट, सही आंसर आना चाहिए। हाँ, ऐप पे जो आपकी क्लास चल रही है वो चैप्टर वाइज क्लास चल रही है, बेसिक से चल रही है, यहाँ पे आपकी प्रैक्टिस चल रही है। आप लोग अगर पहले से पढ़े हुए तो प्रैक्टिस सेट मजा आ जाएगा, नहीं पढ़े तो एक बार सिलेबस जरूर पूरा करिए। आप लोग बिना सिलेबस पूरा किए प्रैक्टिस करेंगे तो मजा नहीं आएगा, ठीक है। सिलेबस भी पूरा करिए, फिर उसके बाद प्रैक्टिस भी करिए। आंसर आ रहा है, वेरी गुड। क्या आ रहा है? 600। इस क्वेश्चन का आंसर है 600। अच्छा वेरी गुड, बहुत अच्छे समझा दे। देखिए आप लोगों को कुछ नहीं करना है बच्चों, आप देखिए 100% क्या होता है, 100% आप लोगों को बताया है ना, सीपी होता है। अगर ये लॉस हो रहा है तो माइनस में जाएगा, क्या है माइनस में? साढ़े दस परसेंट, ठीक है। ये माइनस में जाएगा तो ये माइनस में साढ़े दस होगा और प्रॉफिट जनरेट करेगा तो ये प्लस में होगा। यही चीजें होती है। तो ये 100 से क्या होती है, घट के लिखाई जाती है, ठीक है। तो सही बटा को माइनस में डायरेक्ट नहीं करना है, आपको देखना है। आप इसको क्या कर लीजिए, ऐसे करिए। देखिए सही बटा को कैसे करेंगे, एक आपका है 10 सही एक बटा का दो, फिर है और एक आपका प्लस वाला, ये माइनस वाला प्लस वाला, डिफरेंस जब होता है ना, जैसे आप लोगों को बताए थे माइनस दस और एक हो रहा है प्लस बीस, तो माइनस दस नब्बे हो जाता, प्लस बीस एक सौ बीस होता, तो डिफरेंस कितने का होता बच्चों, तीस परसेंट का डिफरेंस होता, यानी जो डिफरेंस होता, अंतर होता, वो कितना होता, तीस परसेंट। तो यही चीजें क्या हुई हैं, जुड़ती हैं। तो यही चीजें जब जुड़ती हैं तो आपको यहां पे वो चीजें नहीं करना है, आपको समझा रहे हैं। देखिए तो आप क्या कर लीजिए ना, यहां पे लिख के ना आप डायरेक्ट जोड़ लीजिए, ए, दस से ही, आ, दस से ही एक बटा दो, तो इसे गुना करते हैं, दो दहा में बीस और इसे जोड़ते हैं, इसे गुना करेंगे बीस एक इक्कीस बटा का दो, ये होगा इक्कीस बटा का दो, फिर प्लस दूसरा होगा पांच से ग्यारह में गुना करेंगे तो ग्यारह पच्चे पचपन प्लस तीन क्या हो जाएगा, ये प्लस होगा तो प्लस तीन क्या होगा, अंठावन बटा का पांच, ये हो जाएगा अंठावन बटा का पांच, ठीक है। और ये किसके बराबर बच्चों आ जाएगा, ये परसेंट में होगा और ये बराबर आएगा एक सौ बत्तीस दशमलव छह जीरो का। तो आप पहले इसे सॉल्व करिए, दो पांच का एलसीएम दस, दो पच्चे दस, इक्कीस पच्चे क्या होगा, पांच एकम पांच, पांच दूना के दस, एक सौ पांच, पांच दूना के दस, अंठावन दूना के क्या हो जाएगा, एक सौ सोलह।
और, और इधर आएगा आपका एक सौ बत्तीस दशमलव छह जीरो, ये परसेंट में आएगा, ये परसेंट में। तो आप इसे देखिए 105 और 116 ये 221 हो जाएगा, 221, 221 बटा का 10 परसेंट बराबर एक सौ बत्तीस दशमलव बत्तीस दशमलव छह जीरो, भाग कर देंगे तो बाईस दशमलव एक हो जाएगा। बाईस दशमलव एक परसेंट बराबर क्या होगा, एक सौ, एक सौ बत्तीस दशमलव छह जीरो। हम लोगों को बताना क्या है, हंड्रेड परसेंट का मान, ठीक है। तो हंड्रेड परसेंट बराबर क्या होगा, हंड्रेड परसेंट बराबर एक सौ बत्तीस दशमलव छह जीरो बटा बाईस दशमलव एक, ठीक है। और गुने क्या हो जाएगा, सौ। जब सौ से बच्चों गुना करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, यहां पे देखिएगा हंड्रेड परसेंट की वैल्यू ला रहे, हंड्रेड परसेंट बराबर देखिएगा जब आप सौ से गुना करेंगे तो ये दशमलव हट जाएगा, तो एक सौ बत्तीस दशमलव छह जीरो है तो दशमलव हट जाएगा, ये छह जीरो हो जाएगा, और बटा नीचे आ रहा है बाईस दशमलव, ध्यान दीजिएगा बाईस दशमलव एक, ऊपर नीचे दस से और गुना कर लीजिए, ठीक है, तो ये भी दशमलव हट जाएगा। तो हंड्रेड परसेंट बराबर क्या होगा, देखिएगा हंड्रेड परसेंट बराबर यहां तक तो आप लोगों को दिख रहा होगा one three two six zero zero बटा नीचे आएगा टू टू वन, ठीक है, टू टू वन, तो दो सौ इक्कीस आ रहा है। तो अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगाए तो आप देखेंगे कि ये छह बार में पूरा का पूरा विभाजित होगा। कैसे, छह एकम छह, छह दूना के बारह का दो, हासिल एक, छह दूना के बारह एक तेरह, ये छह बार में पूरा का पूरा विभाजित होगा और दो जीरो लग जाएगा, यानी हंड्रेड परसेंट बराबर क्या हो जाएगा, छह सौ। यहां तक दिख रहा है, आंसर हो जाएगा छह सौ। बस ये थोड़ा सा इसमें पॉइंट है, बहुत ज्यादा नहीं है, लेकिन ये प्रश्न कई बार एग्जाम में पूछा गया इसलिए समझा रहे हैं, ठीक है। तो यहां पे आप देखेंगे तो हंड्रेड परसेंट यानी जो सीपी होगा, वस्तु का क्रय मूल्य ही पूछ रहा है ना, तो क्रय मूल्य कितना हुआ था, छह सौ रुपए, यही छह सौ इस क्वेश्चन का क्या होगा, आंसर होगा। बताइए समझ में आ गया? छह सौ, छह सौ, छह सौ, सारे बच्चों का आंसर छह सौ आ रहा है, वेरी गुड, क्लियर है, समझ में आ रहा है? नहीं आ रहा है तो बताइएगा, दोबारा समझा देंगे। यहां पे देख लीजिए छोटा कर दिए हैं, अब आप लोगों को शायद नीचे ना दिख रहा हो तो अब दिख रहा होगा, ठीक है। छह सौ, option number D, option number D सबका आ रहा है, वेरी गुड। हाँ, चीजों को देखिए, सीखिए, समझिए और आप क्या करिए, मन लगा के पढ़िए। डेली क्लास को ज्वाइन करिए। डेली क्लास आप लोगों के लिए बच्चों बता दे आठ बजे चल रहा है। डेली क्लास आपकी एट पीएम पे हो रहा है। एक दिन आपकी क्लास होती है मैथ्स की और एक दिन आपकी रीजनिंग की। आज मैथ्स है तो कल आपकी रीजनिंग होगी, ऐसे क्लासेस चल रही है, ठीक है। चलिए आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ, समझ में आ गया है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, ना समझ में आए तो पूछ लीजिएगा। ये अगला क्वेश्चन नंबर नौ, थोड़ा सा बच्चों एक चीज पूछना था, ये फॉन्ट कैसा दिख रहा है, ठीक है। एक आप लोगों ने देखा ना जो पीछे वाला क्वेश्चन, इसका फॉन्ट एक लिखने का तरीका है, मतलब आप देख रहे होंगे ये पतला लिखा हुआ है और ये जो है ना क्वेश्चन नंबर नाइन, ये फॉन्ट थोड़ा बोल्ड टाइप का है। ये अगर अच्छा दिख रहा है तो कल से ऐसे लिखा देंगे, क्योंकि बहुत से बच्चों की डिमांड थी कि सर ऐसे फॉन्ट रहे तो अच्छा रहेगा। तो एक बार ये भी आप बता दीजिएगा कि ये चीजें सही है क्या? 116 पीछे वाले क्वेश्चन में कंफ्यूजन है, कहां पे 116 है? ये आप भाग करेंगे तो पांच दूना के दस, दो आया तो दो से गुना होता है, तो दो अट्ठे सोलह का छह हासिल एक, दो पचे दस एक ग्यारह, एक सौ सोलह ऐसे आया। ठीक है, चलिए इस क्वेश्चन को देखिए, क्वेश्चन नंबर नाइन और आंसर दीजिए। ये फॉन्ट सही है, अच्छा है सर, ये वाला सही है, ये वाला सही नहीं है, मस्त है, सही है, अच्छा, हाँ अच्छा है, अच्छा नहीं है, अच्छा नहीं है, अच्छा है, यस सर, यस सर, बिल्कुल सही है, सही है तो ऐसे ही टाइप करा देंगे, ऐसा कुछ नहीं है। पहले इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं फिर मजा आएगा। देखिए पहले क्वेश्चन एक बार आप लोग देखिए, क्वेश्चन है क्या, बोल क्या रहा है, क्वेश्चन पढ़िए। तो सारे बच्चे पहले क्वेश्चन पढ़ेंगे, क्वेश्चन क्या बोल रहा है देखिए, क्वेश्चन पढ़िए। क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नौ, काफी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन है ए और बी की आय का अनुपात फोर is to five और व्यय, व्यय मतलब खर्च हो, ठीक है, का अनुपात टू is to three है। यदि ए और बी क्रमशः सात हजार दो सौ और छह हजार की बचत करते हैं तो ए की आय रुपए में कितनी है यह बताना है। तो बताओ इस क्वेश्चन का आंसर दे। अच्छा अच्छा है, नीचे का नहीं दिख रहा है, नीचे का तो अब अब दिख रहा होगा। चलिए दोनों सही है, अच्छा ठीक है, ये बच्चा बहुत अच्छा बोला, दोनों सही है सर, जो मन करे वो ला दो। <laughs> देखिए क्वेश्चन देखिए क्या बोला है, ए और बी की, दो सेकंड इस क्वेश्चन को आपको बता दे बच्चों, ध्यान दीजिएगा। यहां देखिए ए और बी की आय का अनुपात दिया है और उनके व्यय का अनुपात दिया है। अगर हम बच्चों और क्या दिया हुआ है, उनका बचत दिया हुआ है, इतना इतना बचत करते हैं। अगर आय में से बचत घटा दे, आय में से बचत घटा दे, मान लीजिए सौ रुपए आप कमा रहे हैं, तीस रुपए आपका बच रहा है, तो खर्च ही तो आएगा। तो देखिए कुछ नहीं करना है, यहां पे करेंगे आय आय में से अगर हम क्या करें, बचत, क्या बचत माइनस करें तो आएगा क्या, खर्च, यही आएगा। तो देखिए ए की आय मानते हैं क्या है, 4x है, बी की आय क्या है, 5x है। देखिएगा ये चीज आपको थोड़ा सा याद रखना है, ठीक है। ये तो आपको पता भी होगा, अगर आय सौ रुपए है, बचत तीस रुपए है, तो खर्च कितना होगा, सत्तर होगा। यही चीज है, जो भी है ऐसे ही होगी, ठीक है। अब देखिए आय, आय कितना है, ए का 4x है। अगर ए की बचत देखें तो बहत्तर सौ, फोर एक्स माइनस क्या करेंगे, फोर एक्स माइनस बहत्तर सौ बटा बी की जो आय है बच्चों क्या है, 5x है, बचत कितना है 6000, बचत इसका घटा दिए तो अब इनका जो व्यय है वो क्या है, टू is to three का अनुपात में है, तो ए का व्यय दो और बी का थ्री, यही रेशियो है। अब क्या करेंगे बच्चों, क्रॉस मल्टीप्लाई, तिर्यक गुणन, पता है ना, तीन चौको बारह एक्स गुना करेंगे तो तीन चौको बारह एक्स माइनस, अब ये करेंगे सात त्रिके इक्कीस और दो तिहाई छह, तो ये हो जाएगा इक्कीस हजार छह सौ। गुना करिए तीन जीरो जीरो तीन जीरो जीरो तीन दूना के छह और तीन सत्ते इक्कीस, ऐसे भी गुना कर सकते हैं, ठीक है। फिर दो पच्चे ये हो जाएगा दस, ठीक है, यानी दस एक्स, फिर दो से छह दूना के क्या हो जाएगा बारह, यानी ये हो जाएगा बारह हजार, क्या हो जाएगा बारह हजार। अब यहां पे बच्चों देखेंगे ये दस एक्स प्लस का इधर आएगा माइनस का होगा, तो बारह एक्स में से दस एक्स चला जाएगा टू एक्स, ठीक है। ये इक्कीस हजार छह सौ माइनस का उधर जाएगा प्लस का होगा, ठीक है। तो कहिए तो ऐसे लिख देते हैं, एक स्टेप और बढ़ा देते हैं, बहुत से बच्चे नहीं समझ पाते। ये ट्वेल्व एक्स है, ये टेन एक्स है, बराबर किधर आएगा तो माइनस का टेन एक्स हो जाएगा। उधर पहले क्या है बच्चों, माइनस बारह हजार है, बारह हजार, और ये माइनस का इक्कीस हजार उधर जाएगा तो प्लस का इक्कीस हजार कितना है छह सौ, तो इक्कीस हजार छह सौ हो जाएगा। तो बारह एक्स में से दस एक्स जाएगा, दो एक्स बराबर इक्कीस हजार छह सौ में से बारह हजार घटाएंगे तो बारह आठ बीस नौ हजार छह सौ, यानी कि ये हो जाएगा छियानवे सौ, नौ हजार छह सौ होगा। देखिए बारह आठ बीस और एक इक्कीस और एक हजार सोलह सौ, यानी कहने का मतलब एक हजार छह सौ मतलब सोलह सौ, यानी कि आठ हजार, नौ हजार, नौ हजार छह सौ घटा के भी देखेंगे तो x बराबर क्या होगा, x बराबर टू एक्स बराबर होगा छियानवे सौ, तो छियानवे सौ बटा का दो, तो दो आठ, दो चौको आठ, दो अट्ठे सोलह, यानी x बराबर क्या हो जाएगा अड़तालीस सौ। हम लोगों से प्रश्न में पूछा क्या है, ए की आय, क्या बोला है, ए की आय, तो हम लोगों से प्रश्न में बोला है ए की आय, तो ए की बच्चों जो आय है वो क्या है, ए की जो आय है वो है फोर एक्स। क्या है ए की आय, ए की आय देखेंगे है फोर एक्स है, ठीक है। तो अब देखिए चार गुने, ध्यान दीजिएगा क्या है फोर एक्स है, तो चार गुने एक्स की वैल्यू कितना है चार हजार आठ सौ, कितना है चार हजार आठ सौ, चार हजार आठ सौ। तो गुना करके बताइए तो कितना होगा, चार चौको सोलह, आठ चौको बत्तीस, सोलह और तीन उन्नीस, यानी उन्नीस हजार दो सौ, कितना आएगा उन्नीस हजार दो सौ, ये आंसर आएगा। आप लोगों का क्या आंसर आ रहा है बताए तो, उन्नीस हजार दो सौ आंसर आ रहा है कि नहीं, ऑप्शन नंबर सी आंसर आ रहा है कि नहीं सबका?
उन्नीस हजार दो सौ होगा सर। वेरी गुड, बहुत अच्छे, जितने बच्चे आंसर दे रहे हैं उन्नीस हजार दो सौ होगा, ऑप्शन नंबर सी एकदम सही है। बताइए समझ में आ गया है तो आगे चलेंगे। समझ में आ गया है तो फटाफट आज की क्लास को आप लोग लाइक भी कर दीजिए। लाइक करते हैं तो काफी अच्छा लगता है कि जो हम आपको समझा रहे हैं वो आपके समझ में आ रहा है। तो सारे बच्चे लाइक कर दे, चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन करिए, जुड़ जाइए, डेली क्लासेस को ज्वाइन करिए और मन लगा के पढ़िए, क्योंकि ये जो समय चल रहा है बहुत ही इंपॉर्टेंट समय चल रहा है, ठीक है, बहुत ही कीमती समय चल रहा है, क्योंकि नेक्स्ट मंथ एग्जाम है और एग्जाम में पास ही नहीं करना है, सिलेक्शन लेना है, मेरिट में आना है, तो आपको पढ़ते रहना है और प्रश्नों की जो प्रैक्टिस चल रही है इसकी करते रहना है। आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ, क्योंकि अगला क्लास आपका हिंदी का हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर देखिएगा बच्चों दस, क्वेश्चन नंबर दस का आंसर आप लोग दे दीजिए। चलिए क्वेश्चन नंबर दस देखेंगे। क्वेश्चन नंबर दस जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छे से देखेंगे, समझने का प्रयास करेंगे। क्वेश्चन नंबर दस है, एक समान जल प्रवाह वाले आठ नल किसी टंकी को सोलह सॉरी किसी टंकी को सत्ताईस मिनट में भरते हैं। तीन मिनट के बाद दो नल बंद हो जाते हैं। शेष नलों द्वारा टंकी को भरने में लगने वाला समय ज्ञात करें। यह प्रीवियस ईयर का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बताएँ, ऐसे क्वेश्चन पाइप एंड सिस्टर्न यानी कि नल और टंकी से हमेशा देखने को मिलते हैं। तो बताएं इस प्रश्न को आप कैसे सॉल्व करेंगे। सर आपसे पढ़ने में डर लगता है। अच्छा, क्या हम चार सींग लगा के पढ़ा रहे हैं क्या कि आपको तुरंत पेट में ऐसे मार देंगे जैसे गाय मारती है? <laughs> हाँ, पढ़ने में डर लग रहा है, वो भी ऑनलाइन पढ़ने में, ऑफलाइन नहीं। और किसी बच्चे को डर नहीं लग रहा है, पेट में खपाक से मारेंगे सींग लगा के, ऐसा तो नहीं है? बताइए, इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए जल्दी से, क्योंकि नेक्स्ट क्लास आपकी स्टार्ट हो जाएगी फिर नौ बजे से। अब हंस रहे हैं बच्चे। सर रेशियो मेथड बताओ। अच्छा, सारे मेथड बताएंगे, पहले बताइए जो जो मेथड आएगा हर एक मेथड बताएंगे जो आपके लिए आसान रहेगा, ठीक है। सर आज मेरा बर्थडे है, आशीर्वाद दीजिए, सूरज बोल रहे हैं, हैप्पी बर्थडे आपको, ठीक है। हाँ, बर्थडे मनाइए और मेहनत करिए, सिलेक्शन लीजिए ताकि अगला बर्थडे गवर्नमेंट जॉब हो, ठीक है, तब और मजा आएगा, ठीक है। रोज बर्थडे किसी ना किसी बच्चे का रहता है।
समझा दे। देखिए, एक समान जल प्रवाह वाले आठ नल किसी टंकी को 27 मिनट में भरते हैं। देखिएगा, एक समान जल प्रवाह वाले, मान लेते हैं अगर एक नल एक मिनट में एक लीटर भर रहा है तो आठ नल एक मिनट में कितना भरेंगे? आठ लीटर। तो देखा जाए तो टंकी की क्षमता ऐसे निकाल लीजिएगा, टंकी की क्षमता, टंकी की क्षमता क्या होगी? अगर आठ लीटर प्रति मिनट भर रहे हैं तो 27 मिनट में क्या होगा? 27 गुने आठ, ठीक है, यानी बीस बटे एक सौ सात, सात बटे छप्पन, एक सौ कितना हो जाएगा? सोलह। आठ से छप्पन का छह हासिल एक, आठ नौ सोलह एक सत्रह, कितना हो जा रहा है ये तो ज्यादा हो गया। देखिए आठ से छप्पन का छह हासिल पांच, आठ दूना के सोलह, सोलह पांच इक्कीस, दो सौ सोलह, ठीक है, दो सौ सोलह। ये दो सौ सोलह लीटर की टंकी है। कितनी है? दो सौ सोलह लीटर की बच्चों टंकी है। अब देखिए कह रहा है, ध्यान दीजिएगा, कह रहा है कि तीन मिनट के बाद, तीन मिनट के बाद मतलब ये आठ, ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा समझने का प्रयास करेंगे, आठ लीटर प्रति मिनट भर रहे हैं, सत्ताईस मिनट में पूरी टंकी हो रही है, तो तीन मिनट में कितना भरा? चौबीस। तीन मिनट में कितना भरा? चौबीस। चौबीस क्या करेंगे? माइनस करेंगे तो एक सौ बानवे लीटर आएगा। अब क्या हो गई? एक सौ बानवे लीटर हो गया, क्योंकि तीन मिनट के बाद दो नल बंद हो जाते हैं, तो दो बंद हो जाएंगे, आठ में से दो चला जाएगा तो क्या होगा? छह। अब एक सौ बानवे लीटर भरना है और छह नल है, तो बोल रहा है शेष नलों द्वारा टंकी को भरने में लगने वाला समय, तो समय क्या होगा बताइए? अब बताइए समय क्या होगा? यही तो समय होगा। समय क्या होगा? छह त्रिके अट्ठारह, छह दूना के बारह, बत्तीस मिनट है ऑप्शन में। हाँ ऑप्शन नंबर डी में है, तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। बताइए क्लियर है? बत्तीस मिनट, बत्तीस मिनट सभी बच्चों का आंसर आ रहा है, बत्तीस मिनट ऑप्शन नंबर डी एकदम सही है। जितने बच्चे आंसर दे रहे हैं ऑप्शन नंबर डी एकदम सही, वेरी गुड, क्लियर है। आगे चले, समझ में आ गया है? समझ में आ गया है तो फटाफट आज की क्लास को आप लोग लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिए। डेली क्लासेस आप लोगों के लिए आठ बजे चल रही है, आठ बजे कॉपी पेन लेके ही बैठा करिए, ठीक है, और मन लगा के पढ़िए, अच्छे से पढ़िए और कोशिश करिए ज्यादा से ज्यादा समय आपका पढ़ाई में लगे। पढ़ाई से सिलेक्शन होगा, पक्का होगा, एकदम हंड्रेड परसेंट होगा, क्योंकि पढ़ाई से ही सिलेक्शन होता है, ठीक है। चलिए आज की क्लास आप लोगों को कैसी लगी एक बार जल्दी से कमेंट करके बताइए। तो आज आप लोगों को 10 क्वेश्चन कराए हैं, 10 क्वेश्चन में कितने क्वेश्चन आप लोगों ने सही किए ये कमेंट करके बताएं, ठीक है। और आज आज की क्लास कैसी लगी ये भी कमेंट करके बताइए। क्लास अच्छी लगी है तो सारे बच्चे लाइक जरूर करेंगे, शेयर भी कर दीजिए, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन करके जुड़ जाइए। मन लगा के पढ़िए, अच्छे से पढ़िए, डेली क्लासेस को ज्वाइन करिए, ठीक है। हाँ आप लोगों के लिए SSC MAKER ऐप पे भी क्लासेस चल रही हैं। ऐप को डाउनलोड नहीं किया तो ऐप को जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा। ऐप पे आप लोगों को बच्चों बता दे, आपके आगामी एग्जाम SSC GD के लिए SSC MAKER ऐप पे हम लोग चला रहे हैं फौजी बैच। जितने भी बच्चों का सपना है फौज में जाना, फौजी बैच से होंगे उनके सारे के सपने पूरे, क्योंकि फौजी बैच में बहुत ही बेहतरीन तरीके से क्लासेस चल रही है। हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन के लिए फौजी बैच से जुड़िए। और आपको बता दें बैच की फी बहुत ही कम है, मात्र थ्री डबल नाइन। और आप लोगों को बता दें UP Police constable के लिए सिपाही बैच चलाया जा रहा है हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन के लिए। सिपाही बैच में बच्चों अभी हम आप लोगों के लिए चला रहे हैं फ्री में क्रैश कोर्स। ये क्रैश कोर्स आपको बता दें कम समय में बेहतर तैयारी के लिए चलाई जा रही है। तो अगर आपके पास समय कम है, सिलेबस पूरा नहीं हुआ है, तो क्रैश कोर्स से जुड़ के पढ़ लीजिए। सिलेबस बहुत ही अच्छे तरीके से एग्जाम से पहले पहले कवर हो जाएगा और सिलेक्शन भी होगी आपकी पक्की, ठीक है। तो क्रैश कोर्स से जरूर जुड़िए। और बता दें बैच की जो फी है मात्र दो सौ पचास रुपए, ऑफर दस जनवरी तक, ठीक है। हाँ, बैच से जुड़ने में कोई समस्या आ रही है तो seven zero eight zero one zero eight triple five ये SSC MAKER कस्टमर केयर का नंबर है, इस पे कॉल करके बात कर सकते हैं। आपके आगामी सभी एग्जाम के लिए क्लासेस चल रही हैं, चाहे आप बिहार एसएससी की तैयारी कर रहे हैं या आप सिर्फ मैथ्स रीजनिंग पढ़ना चाहते हैं या आप कोई अन्य एग्जाम की भी तैयारी कर रहे हैं, हर एक एग्जाम के लिए क्लासेस आपको SSC MAKER ऐप पे मिलेगी। तो प्ले स्टोर पर जाइए, SSC MAKER सर्च करिए, डाउनलोड कर लीजिए और फाइव स्टार की रेटिंग और बेहतरीन रिव्यू जरूर दीजिए, ठीक है सारे बच्चे। चलिए, क्लास बहुत ही अच्छा लगा है, बहुत ही अच्छा लगा है, सारे बच्चे बोल रहे हैं, ठीक है। क्लास डेली आप लोगों के लिए आठ बजे चल रही है, डेली क्लासेस अच्छी हो रही है, बस मन लगा के पढ़ते रहिए, अच्छे से पढ़ते रहिए और अपने सिलेक्शन को करिए सुनिश्चित। हाँ, मन लगा के पढ़िए, ठीक है। हाँ, घर में छोटे भाई बहन दोस्त जो भी है उन्हें भी बताइए, ठीक है। तो चलिए बच्चों, आज की क्लास को यहीं तक रखेंगे, बाकी आपसे हम मिलेंगे कल आठ बजे। तो कल आठ बजे आप सारे बच्चे जुड़ना ना भूलेंगे SSC MAKER यूट्यूब चैनल पे, और रीजनिंग की क्लास होगी शानदार और जबरदस्त धमाकेदार क्लास होगी, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।